हेलो एवरीवन, कैसे हैं? I hope आप लोग ठीक होंगे। न्यू tips न्यू हैक के साथ आ गई हूँ फ्रेंड्स। तो घर और kitchen के काम तो हम डेली ही करते हैं। tips एंड ट्रिक्स से करें तो हमारा काम जो है बहुत ही आसान हो जाएगा और बहुत सारे चीज़ से हम बचत भी कर सकते हैं। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही यूज़फुल है, बहुत ही कमाल का tips है फ्रेंड्स, जो कि आपको बेहद पसंद आएगा। और हाँ फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले कहना चाहती हूँ कि आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, डेली हम लोग डेली घर में पोछा लगाते ही हैं, तो हम थोड़ा सा ध्यान रखें, जैसे कि जब भी हम पोछा लगाएं तो हम इस तरीके से जो है पानी में नमक डाल दें, जैसे कि खाने वाले जो नमक होता है ना, वही वाला नमक हमें दो तीन चम्मच डाल देना है। इससे क्या होगा, घर में जो निगेटिव ऊर्जा है वो सब दूर हो जाएगा। तो डेली ही हम इस तरीके से डालकर पोछा लगाते हैं तो बहुत ही अच्छा होता है और फिर कीटाणु भी मरता है। और इस तरीके से फलालैन का तेल जो होता है वो अक्सर बारिश के मौसम में मक्खी मच्छर ये सब बहुत उत्पन्न हो जाते हैं, जिससे कि हर कोई परेशान हो जाते हैं। तो उसे हमें इसके लिए इस घर का साफ़ सफाई पर ध्यान रखना पड़ता है। इससे जो है मक्खियाँ दूर होगी और ये सारा चीज़ भाग जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो में थोड़ा सा मक्खी है, तो हमें इसे यूज कर कर पोछा लगाएंगे तो इससे सारा मक्खी भाग जाएगा और ये बीमारी से भी बचाता है, जैसे कि कीटाणु जितने भी सारे होंगे वो सब ख़त्म हो जाता है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से डेली पोछा लगाने से बहुत ही अच्छा होता है। तो इस तरीके से ही पोछा लगाना चाहिए। आपके घर में नहीं है फलालैन का तेल तो आप क्या करें, थोड़ा सा नमक ही सिर्फ डालें और नमक डालकर आप पोछा लगाते हैं तो उससे भी आपका जो है बहुत ही असर करता है, जैसे कि गंदगी हो ये सब बहुत अच्छे से सफाई हो जाता है। तो फ्रेंड्स आप ज़रूर बताना कि मेरे वीडियो किस कोने से देख रहे हैं फ्रेंड्स, और पूरा वीडियो देखिए तभी आप लोगों को पता चलेगा कि क्या-क्या है वीडियो में, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पोछा हम डेली इसी तरीके से लगाते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। और कौन सा tips आप लोग को अच्छा लगा ये भी बताना फ्रेंड्स। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जब भी हम इस तरीके से आलू को उबालते हैं कुकर में तो क्या होता है ना, इस तरीके से जब भी हम आलू को उबालते हैं तो कुकर आप देखते हैं कि कुकर जब भी आप आलू उबालें या फिर कोई सा भी चीज़ उबालें तो वो अंदर से काला काला हो जाता है और फिर हमें उसे साफ़ करने में बहुत सारा टाइम लगता है, है ना। तो हमें थोड़ा सा ये जो है कटा हुआ नींबू हम थोड़ा सा इसमें डाल देंगे और इस तरीके से हम आलू को उबालते हैं तो ये कुकर जो है बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा और हमारा कुकर अंदर से चमकने लगेगा, ठीक है, नींबू के। और ये नींबू थोड़ा सा हम लौंग डालकर इस तरीके से आधा नींबू जो बचा था उसको हम इस तरीके से जहाँ भी प्लांट लगाए हैं प्लांट वहाँ पे हम रख देंगे। तो इससे क्या होगा, छिपकलियाँ जो सब आती है या फिर यहाँ पे मक्खी सारा जो भी चीज़ है वो सब नहीं आएगा, पेड़ पौधे भी हमारा सही रहेंगे इस तरीके से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जैसे कि हम ये मिठाई का डिब्बा हो या फिर सब्जी आता है मार्केट से या फिर साबुन आता है बर्तन धोने का ऐसा डिब्बा में, तो ये सब डिब्बा घर में ये बहुत सारा इस तरीके से हो जाता है। तो हमें करना क्या है, इस तरीके से फोक ले लेना है कांटे वाले और हमें गरम कर कर इस डब्बे में हमें हॉल कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स आप देखिए, आप सोच रहे होंगे कि हम इस डब्बे में हॉल कर क्यों रहे हैं। तो हाँ फ्रेंड्स, आप इस वीडियो में बने रहें तभी आप लोग को पता चलेगा कि हम इसको इस तरीके से क्यों कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरीके से हम जैसे दो तीन डब्बे जितने भी हैं हमको काम है उस तरीके से हम इस तरीके से डाल लेते हैं। और इसमें हम डाले हैं नमक। हाँ, नमक जो भी खाने वाले चीज़ है ना, नमक जो हम kitchen में यूज करते हैं वो नमक चार चम्मच, और फिर यहाँ पे बेकिंग सोडा डाल दिए हैं। इसे डालकर हमें इस तरीके से, इसमें आप चाहो तो थोड़ा सा जैसे कि कपड़ा हम साफ़ करते हैं सर्फ, वो भी डाल सकते हैं, नहीं तो इस तरीके से kitchencleaning जो रहता है ये भी आप डिश यहाँ पे डाल सकते हैं। तो इसे हमें दो चम्मच के लगभग हम यहाँ पे डालेंगे इसको। उसके बाद इसमें हम डालेंगे, जैसे कि आपके घर में फलालैन का गोली है तो आप ये यूज कर सकते हैं, नहीं तो फिर आपके घर में कपूर होगा तो आप इस तरीके से दो दो कपूर ले लें और इस तरीके से डब्बे में डालकर और फिर ढक्कन को लगा दें। तो इसलिए हम छेद किए थे इसमें कि देखिए हम ये डब्बे को कहीं पे भी रखेंगे, जहाँ पे मक्खी मक्खर आ रहा है या चूहे आ रहे हैं वहाँ पे हम रखते हैं, तो इसका जो सुगंध से है ना वो मक्खी तो भाग ही जाएगा और फिर जो है अच्छा सुगंध भी आएगा रूम में। और यहाँ पे चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि हम दूध को इस तरीके से उबालते हैं और क्या होता है ना, देखिए साइड साइड में बहुत सारा मलाई जम जाता है। दूध गर्म करने के बाद मलाई बहुत सारा हो जाता है, जिसे हमें इस तरीके स्क्रब लेते हैं और फिर हमें इसको साफ़ करते हैं। तो यहाँ पे देखिए स्क्रब में क्या होता है, ये लग जाता है मलाई इसका जो है और चिपचिपापन हो जाता है, जो कि ये साफ़ नहीं होता है। और हम बर्तन को साफ़ करते हैं तो ये गंदा भी हो जाता है। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा ट्रिक है जो कि आप लोग इसे यूज करते हैं तो बहुत ही आसानी से आपका ये मलाई भी हट जाता है बर्तन से और बहुत सारा सफाई भी हो जाता है। तो फ्रेंड्स हमें करना क्या है, इस तरीके से हमें मेडिसिन के पत्ते घर पे इस तरीके से रहता ही है, जैसे कि अब ये डेट एक्सपायर हो गया या फिर खाली पत्ता इस तरीके से पड़ा हुआ है तो हमें फेंक देते हैं उसको। हमें आज के बाद आप फेंकेंगे नहीं फ्रेंड्स। इस तरीके से आप क्या करें, इसको रख दें, क्योंकि ये जो साइड में होता है ना बहुत ही नोकीला होता है, इसमें थोड़ा धार होता है, ठीक है। और इस तरीके से हम मलाई को अच्छे से खरचते हैं तो क्या होता है, सारा मलाई जो है एक जगह आ जाता है और हमारा बर्तन जो है बिल्कुल भी साफ़ हो जाता है। फिर हम जब भी हम साफ़ करेंगे ना इसको तो मलाई नहीं पानी से धोएंगे फिर भी ये साफ़ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स है ना कमाल का tips. तो I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड्स। तो आप लोग लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना। और देखिए फ्रेंड्स कितना सारा मलाई निकल गया है, देखिए। तो ये मलाई इस तरीके से हमारे जूनर में लग जाता है और फिर गंदा भी हो जाता है, जल्दी वो साफ़ भी नहीं होता है। तो बस फ्रेंड्स इसको अब हम पानी से भी बर्तन को धो देंगे तो ये साफ़ हो जाएगा। फिर थोड़ा सा साबुन लगा के हमें साफ़ कर लेना है इसे। तो बहुत ही ऐसे छोटे-छोटे tips होते हैं जिसे हम फॉलो करते हैं तो हमारा काम तो आधा हो ही जाता है और बहुत सारे चीज़ हमारा जैसे कि समय हो गया या फिर पैसे की बचत, ये सब तो हो ही जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं तक, कल मिलती हूँ न्यू वीडियो।